Hello guys, welcome to another video on this channel. तो मैं जय वाछानी आपका आप ही के चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप सबको पता है कि इस सीरीज़ में हम यहां पे डिस्कस कर रहे हैं जीपीएससी के PREVIOUS YEAR PAPER, और हम ये बहुत अच्छी तरीके से कर रहे हैं, बहुत कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस कवर करते हैं और आपका रिवीजन भी हो जाता है इसमें। तो उसी सीरीज़ में मैं आपके लिए आज लेके आया हूँ जीपीएससी का जो IRRIGATION के डिपार्टमेंट के लिए जो एग्ज़ाम हुआ था 2015 में, उसका मैं आज आपको रिवीजन करवाऊंगा। तकरीबन 100 क्वेश्चन उसमें थे। तो आपको पता है कि हम 100 क्वेश्चन एक ही पार्ट में डिस्कस नहीं करते हैं। हम आज PART 1 में 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, इसके अगले 50 क्वेश्चन अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारी अगली वीडियो नहीं देखी है तो वहाँ पे जाके देख लीजिएगा, वहाँ पे हमने 2 से 3 क्वेश्चन अभी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको ये जानना जरूरी है कि कैसे कैसे क्वेश्चन एग्जाम में फ्रेम हो रहे हैं। तो जीपीएससी के एग्जाम अगर आप देने जा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि जीपीएससी कैसे कैसे क्वेश्चन फॉर्म करता है। तो इससे आपकी प्रिपरेशन को एक अच्छी डायरेक्शन मिलेगी, आपको पता चलेगा कि आपको कैसे क्वेश्चन के लिए प्रिपरेशन प्रिपेयर रहना है एग्जाम में, कैसे क्वेश्चन एग्जाम में फ्रेम हो सकते हैं। तो इसका अच्छा आइडिया आपको मिल सकता है। तो इस सीरीज़ को देखना बिल्कुल भी ना छोड़े और इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। तो बिना टाइम गवाए चलिए स्टार्ट करते हैं द क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, तो मोस्ट एक्यूरेट मेथड आपको पूछा है यहाँ पे ए इरेगुलर बाउंड्री के लिए। तो एक क्वेश्चन आपने पहले भी क्वेश्चन पेपर में मैंने आपको डिस्कस करवाया था, एक क्वेश्चन दूसरी एग्जाम में भी पूछा गया था, तो रिपीट होते रहते हैं क्वेश्चन। तो इस तरीके से आपको ये जो PREVIOUS YEAR क्वेश्चन है वो आपको हेल्प हो सकते हैं आपको। तो यहाँ पे सिम्पसन्स थर्ड वन थर्ड रूल से वो यहाँ पे एक्यूरेट मेथड हो जाएगा। उसका फॉर्मूला भी मैंने आपको वहाँ पे बताया था, शायद आपको याद होगा। अगर नहीं याद है तो मैं यहाँ पे आपको और एक बार लिख के बता देता हूँ। D by three A one plus A N four into even number and two into odd number, ये इसका फॉर्मूला हो जाएगा। अगर इसके बेसिस पे आपको एक छोटा सा सम भी पूछ सकते हैं, मतलब आप इस तरीके से आप इस चीज़ को रिलेट करके चलिएगा, क्योंकि अगर यहाँ पे सिर्फ सिम्पसन्स रूल पूछा है तो उसका एग्जाम्पल भी छोटा सा आपको पूछ सकता है। अगला क्वेश्चन है लाइन होल सर्कल बेरिंग में जिसकी 145 डिग्री है, उसकी रिड्यूस बेरिंग में किस तरीके से हम इसको प्रेजेंट करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ऐसा कोई क्वाड्रेंट है यहाँ पे, यहाँ पे आप डायरेक्शन जानते हैं, नॉर्थ साउथ, यहाँ पे ईस्ट, यहाँ पे वेस्ट डायरेक्शन, यहाँ पे 0 डिग्री, यहाँ पे 90, यहाँ पे 180 और यहाँ पे 270 डिग्री, और वापस यहाँ पे घूम के आ जाएंगे 360 डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ पे 145 डिग्री कहाँ पे लाई करता है, 145 डिग्री लाई करता है यहाँ पे, ये एंगल आपका 145 डिग्री हो जाएगा।
तो इस तरीके से आप जान सकते हैं। अब मुझे बताया गया कि यहाँ पे मुझे को रिड्यूस बेरिंग में पता करना है, तो यहाँ पे कौन सा क्वाड्रेंट आता है, साउथ ईस्ट क्वाड्रेंट यहाँ पे पड़ता है। तो मैं यहाँ पे पहले क्वाड्रेंट लिख दूंगा, साउथ ईस्ट क्वाड्रेंट, और यहाँ साउथ से ईस्ट तक इसकी यहाँ पे इसका एंगल क्या बनेगा, तो मुझे यहाँ पे आपको पता है कि पूरा एंगल 180 है, तो 180 में से 145 को मैं माइनस करूँगा तो यहाँ पे मेरा आंसर आ जाएगा 35। तो हमारा आंसर क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा D S thirty five degree east, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें तो vertical wall with the width of 1 metre, height 8 metre दी गई है आपको, और वाटर प्रेशर आपको बताना है जो कि वॉल के एक साइड पे लग रहा है, तो वो आपको बताना है कि ऐसा ही सेम टू सेम क्वेश्चन अगले पेपर में भी पूछा गया था। तो आपको पता है कि अगर कोई ऐसी वॉल है तो उसके टॉप पे तो प्रेशर जीरो ही होता है, क्योंकि वहाँ पे कोई भी फोर्स नहीं लग रहा होता है, पर जैसे जैसे डेप्थ बढ़ती है प्रेशर बढ़ता जाता है। तो यहाँ पे 8 मीटर की वॉल है, पानी से भरा हुआ है, तो पानी का यूनिट वेट क्या है, तो कि यहाँ पे टन्स में आंसर दिया गया है तो हम 1 कैलकुलेट करेंगे, और अदरवाइज 1000 होता है। तो यहाँ पे कुछ अस्सी, अ, आठ हो जाएगा यहाँ पे। तो जैसा कि आपको यहाँ पे प्रेशर फाइंड आउट करना है तो आपको ये ट्रेपेजॉइडल यहाँ पे ट्रायंगल जैसा दिख रहा है, तो आपको ट्रायंगल का फॉर्मूला भी पता है। यहाँ पे one by two, the base is eight and the height was eight, तो आपको यहाँ पे सोल्व करना है इसको 2 4 8, यहाँ पे eight four thirty two T इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे कौन सा, यहाँ पे आंसर हो जाएगा बी, आपका सही आंसर होने वाला है यहाँ पे। A device which make use of liquid column for the determination of pressure is known as। जो लिक्विड कॉलम होता है जो प्रेशर के प्रेशर को फाइंड आउट करने के लिए हम यूज करते हैं उसको क्या कहते हैं, तो उसको हम मैनोमीटर कहते हैं। बैरोमीटर भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर you atmosphere atmosphere में जो प्रेशर होता है वो हम बैरोमीटर के द्वारा हम इसको मेजर करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है for a flow through pipe to be laminar the Reynold number क्या होता है, जब लेमिन, लेमिनार फ्लो होता है तब उसका रेनॉल्ड नंबर 2000 से कम होता है, अगर 4000 से ज़्यादा हुआ तो ये टर्बुलेंट हो जाएगा, ये आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है non load bearing piles are known as. जो नॉन लोड बेयरिंग पाइल्स होती है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम सीट पाइल से कहते हैं। अगला क्वेश्चन है coffer dam structure is, coffer dam structure एक क्या है, तो आप जानते हैं कि कॉफर डैम स्ट्रक्चर का यूज़ करते हैं जब अब पानी में कोई भी हमें कोई स्ट्रक्चर क्रिएट करना हो तो हम कॉफर डैम बनाते हैं। क्यों बनाते हैं, क्योंकि पानी रुकावट डालते हैं हमारे काम में, तो उसको रोकने के लिए टेम्परेरी स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं। Temporary structure to protect construction activity from the water. समझ सकते हैं आप इस सेंटेंस से ये बात।
Slope in transverse direction of a road to drain of the rain water from the known as, जो भी ट्रांसवर्स डायरेक्शन में स्लोप देते हैं हम रोड में, ठीक है, अगर ऐसा कोई रोड है और इस डायरेक्शन में हमने इस तरीके से कोई स्लोप दिया है तो इसको हम क्या कहते हैं, तो इसको हम कहते हैं कैम्बर। कैम्बर हमारा यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, यहाँ पे डी कैम्बर हमारा सही आंसर है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, in bridge rocker roller type bearing provide, rocker roller type bearing क्या प्रोवाइड करते हैं? तो rocker roller type bearing the free sliding and rotation at the end of the span. अगला क्वेश्चन है, the ideal form of the curve for summit curve. Summit curve के लिए आइडियल कर्व कौन सा है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा क्या, पैराबोलिक जो कर्व है वो समिट कर्व के लिए आइडियल फॉर्म है। Select the strength parameter of concrete used in the design of plain joint cement concrete pavement from the following choices. यहाँ पे बीम, यहाँ पे बात की है यहाँ पे कंक्रीट की, तो यहाँ पे आंसर इसका हो जाएगा flexural strength. The number of vehicle occupy a unit length of a lane of a roadway at a given instant usually expressed as a vehicle vehicles per kilometer. तो अगर आपको कुछ भी नहीं पता है, आपको अगर ये यूनिट को अच्छी तरीके से पढ़ना आता है तो आपको पता चल जाएगा कि ये क्या डिनोट करता है। अगर कोई एक किलोमीटर तक की अगर रोड है, यहाँ पे समझ लिया कि एक किलोमीटर की रोड है, वहाँ पे कितने व्हीकल्स यहाँ पे इकट्ठा है, तो उससे आप क्या पता कर सकते हैं कि ये रोड की डेंसिटी क्या है। इस यूनिट से ही आप सब कुछ पता लगा, लगा सकते हैं, उसको बाकी सब आपको न पता हो फिर भी। ट्रैफिक डेंसिटी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, a level surface is define as. Level surface हम कैसे डिफाइन करते, कर सकते हैं? तो लेवल सरफेस एक कर्व्ड सरफेस है जो कि परपेंडिकुलर है डायरेक्शन ऑफ ग्रेविटी के। सबको पता है कि ये जो अर्थ है हमारी इस तरीके से कुछ, और ये हमारी यहाँ पे लेवल सरफेस होती है, बराबर। परपेंडिकुलर बोला है किस तरीके से, यानी कि एक ग्रेविटेशन फोर्स यहाँ पे, अ, toward the centre of earth होता है, उससे हमारी ये जो लेवल लाइन होता है ये परपेंडिकुलर होती है। इस तरीके से इस सेंटेंस का मतलब आपको समझना है। अगला क्वेश्चन है, the total length of stair in a horizontal plane. Horizontal plane में जो भी टोटल लेंथ होती है स्टेयर की, लैंडिंग के इंक्लूडिंग की, तो हम इसको क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं रन कहते हैं। In a cavity wall the cavity in width neither be, मतलब कैविटी वॉल होती है जो उसमें जगह रखते हैं हम दो दीवार के बीच में, उसको कैविटी कहते हैं। तो कितनी से कम नहीं होनी चाहिए और कितने से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो ये 40 एम एम से कम नहीं होनी चाहिए और 100 एम एम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।
एक क्वेश्चन रिपीटेड हो सकता है, बट उसमें क्या कहेगा आपको, इस यूनिट जो यहाँ पे 40 एम एम और 100 एम एम दिया गया है वहाँ पे आपको शायद इसको सेंटीमीटर में दे दे या कुछ और यूनिट यूज़ कर ले या कुछ और वर्ड्स यहाँ पे यूज़ कर ले। इस तरीके से एक क्वेश्चन ऐसे रिपीट होते हैं, डायरेक्ट रिपीट नहीं होते, बट एक वे है किस तरीके से रिपीट करना है इसको। A gable roof, hip roof and mansard roof are the form of, यहाँ पे एच आएगा, एक कौन से फॉर्म के रूफ है? तो ये पिच्ड रूफ है। अगर आपने, अ, बिल्डिंग मटेरियल्स और सब कुछ पढ़ा है वहाँ पे रूफ और डिस्कस किए थे वहाँ पे, तो पिच रूफ इस, इसका आंसर हो जाएगा। The horizontal wooden और स्टील मेंबर यूज, जो हॉरिजॉन्टल, अ, लकड़े का और स्टील का जो मेंबर यूज करते हैं राफ्टर के सपोर्टिंग के लिए, तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम परलिन्स बोलते हैं यहाँ पे। ठीक है गाइस, तो परलिन कहाँ पे होते हैं मालूम है ना आपको? ये कोई रूफ है तो यहाँ पे इस तरीके से परलिन हम रखते हैं। ठीक है, यहाँ पे उसके ऊपर यहाँ पे सब प्रिंसिपल राफ्टर और सब कुछ आएगा यहाँ पे। ठीक है, A agreement which are enforceable as such having been for made by free consent, free consent of the parties by person competent or to contract for the lawful consideration and lawful object and which are not expressly declared to be void by any statute is termed as। तो इस इसको हम कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। एक बेसिक डेफिनेशन है। एक क्वेश्चन है एस्टिमेशन, अ, के चैप्टर से, मैंने सब्जेक्ट से, इसका डायरेक्ट डेफिनेशन कॉन्ट्रैक्ट होगा यहाँ पे। The cost which include general office expenses, rent, taxes, supervision and other cost. इस हमको किस कॉस्ट इसको गिनते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे ओवरहेड कॉस्ट होगा, यहाँ पे एच ई डी यहाँ पे होगा। ये ओवरहेड कॉस्ट है, ऊपरी खर्चा जो हम इसको जिसको बोलते हैं उस उसमें इन सब खर्चों को हम इंक्लूड करते हैं। Rock wool, glass wool and expanded clay, ये सब क्या चीज़ है? तो ये सब है insulating materials. Which of the following operation convert limestone into quick lime? जो लाइमस्टोन को क्विक लाइम में कन्वर्ट करते हैं उस ऑपरेशन को हम क्या कहते हैं? इसको कहते हैं हम कैल्सी, कैल्सिंग। यहाँ पे हम इसको कैल्सिनेशन कहते हैं, बट हमको यहाँ ऑप्शन में कैल्सिनिंग दिया गया है तो हम इसको टिक मार्क लगाएँगे। ठीक है गाइस, और अगला क्वेश्चन है the workable building mortar is prepared from. जो बिल्डिंग का मोर्टार होता है वो किस तरीके से प्रिपेयर्ड होता है? तो सबको पता है कि मोर्टार हम सैंड और सीमेंट के कॉम्बिनेशन से हम इसको बनाते हैं। सीमेंट भी यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे लाइम भी यूज़ कर से, कर सकते हैं हम यहाँ पे। तो इससे रिलेटेड आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा? Water fine aggregate and binding agent. Binding agent यानी कि सीमेंट और मोर्टार, फाइन एग्रीगेट यानी कि यहाँ पे आपका हो जाएगा सैंड। ओके, तो सी हमारा यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a cement concrete water is added for. Cement concrete में हम वाटर को क्यों ऐड करते हैं? तो पहला तो हमको वर्केबिलिटी भी चाहिए और हमें सब कंपाउंड को एक मिक्सर में कन्वर्ट करना है, इसलिए हमें ये ऐड करते हैं, यानी कि हाइड्रेशन करवाने के लिए और वर्केबिलिटी के लिए, ये दोनों पर्पस के लिए हम पानी को ऐड करते हैं। Any fluid materials that will be spread over solid surface and dry or hardened to an adherent, coherent and screen screen or films. ऐसी चीज को हम बोलते हैं paints. A simple question. A glass is attacked by, glass को किससे नुकसान होता है? तो यहाँ पे हाइड्रोफ्लोरिक एसिड इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे साइट, यहाँ पे टी ई आएगा। Site preparation, soil treatment and structure barriers are method of, किस चीज के मेथड से यहाँ पे, तो ये मेथड से यहाँ पे टर्माइट प्रूफिंग के। अगला क्वेश्चन है द फॉलोइंग रॉक्स, इसमें से कौन से रॉक्स है? तो यहाँ पे आप सबको पता है कि बसाल्ट एक रॉक्स है और ग्रेनाइट, ये दोनों एक रॉक्स के एग्जाम्पल है। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा, बसाल्ट्स एंड ग्रेनाइट, ये दोनों रॉक्स है। Which is the most common material use as a vehicle. Paint में व्हीकल यानी कि स्प्रेडिंग के लिए कौन सा जो कि है मटेरियल हम यूज करते हैं एज अ, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? लिनसीड ऑयल का हम यूज करते हैं as a vehicle. Okay, hydraulic jump occur, hydraulic jump कब क्रिएट होता है? मतलब जब हाइड्रोलिक जंप क्रिएट करने के लिए जब सुपर क्रिटिकल कंडीशन होती है, उसमें से अगर फ्लो सब क्रिटिकल स्टेट में जाता है तब फॉर्म होता है हाइड्रोलिक जंप। कौन सा आंसर हो जाएगा यहाँ पे? Super to sub, super to sub यानी कि बी आंसर हमारे यहाँ पे सही आंसर होने वाला है।
In open channel floats, यहाँ पे एस आएगा, floats are use to measure. Floats हम क्या मेजर करने के लिए यूज करते हैं? तो फ्लोट्स हम यूज करते हैं surface velocity of water. Grade of concrete suggest the compressive strength of cube. जो ग्रेड ऑफ कंक्रीट होता है कितने दिन में आपको, अ, सजेस्टेड आ जाएगा? 28 डेज। 15 बाय 15 सेंटीमीटर का आपका क्यूब होता है और हम 28 दिन पे उसकी फुल स्ट्रेंथ कंसीडर करते हैं। अगला क्वेश्चन है, when a space available is long but narrow in shape, which following type of stair would be useful. जब स्पेस नैरो हो और लंबा हो तब इसके लिए हम क्या यूज करते हैं? तो स्ट्रेट स्टेयर हम यहाँ पे यूज करते हैं। The formation of on curvature road to avoid skidding, skidding और ओवरटर्निंग को जो रोकने के लिए हम प्रोवाइड करते हैं उसको क्या कहते हैं यहाँ पे? सुपर एलिवेशन हम इसको बोलते हैं। Velocity, acceleration, force and momentum are example of velocity, acceleration and जो मोमेंटम है वो किसका एग्जाम्पल है? तो ये सब आपको पता है, एक वेक्टर्स क्वांटिटी यहाँ पे है। अगला क्वेश्चन है तो forces which are having common lines of action. जो कॉमन लाइन होती है, अभी एक ही लाइन पे कोई फोर्स यहाँ पे एक्ट कर रहा है तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं कोलिनियर फोर्सेस। अगला क्वेश्चन है moment of inertia of a triangular section. देखो ये एक डिफि-, एक कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो सकता है क्योंकि मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा जाता है दो टर्म्स में, क्योंकि सर्कल का और स्क्वायर का एकदम इजी है। इसका यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक इसका सेंट्रोइड है, यहाँ पे ये सेंट्रल एक्सिस हो गया और ये बेस एक्सिस हो गया, ठीक है। तो इसके रिस्पेक्ट में और इसके रिस्पेक्ट में, दोनों के रिस्पेक्ट में यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आपको ये मेंशन नहीं किया है कि सेंट्रोइड से बताइए या बेस एक्सिस से बताइए, तो आपको सेंट्रोइड से बता देना है कि इसका क्या होता है। यहाँ पे B H cube upon thirty six answer होता है। अगर आपको बेस एक्सिस से आपको पूछे कि ट्रायंगुलर सेक्शन का बेस एक्सिस से बताना है तो इसका आंसर हो जाएगा B H cube upon twelve. आपको यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है कि हमको कहाँ से बताना है, तो इसका आंसर हो जाएगा B H cube upon thirty six हमारा आंसर हो जाएगा। अगर आपको मेंशन किया जाए कि आपको बेस एक्सिस से बताना है तो आप यहाँ पे ये आंसर टिक कर सकते हैं, ये बेस एक्सिस से आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे moment of inertia of circular section. देखो आंसर आया यहाँ पे, अगला मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछ लिया यहाँ पे, अगर पाई पाई लगाना पड़ेगा आपको, यहाँ पे पाई मिसिंग है। तो सर्कुलर, अ, सेक्शन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया का क्या फॉर्मूला है आपको यहाँ पे, पाई डी क्यूब अपॉन यहाँ पे 64 आएगा। आपको सर्कल के यहाँ पे 64 आपको याद रखना है, यानी कि बी यहाँ पे आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, the ratio of limiting force of the friction to normal reaction between two bodies. इस रेशियो को हम क्या कहते हैं, तो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं। सिंपल डेफिनेशन है, यहाँ पे हम टाइम पास नहीं करेंगे, आगे जाएंगे। सिंपली सपोर्टेड बीम आपको यहाँ पे दिया गया है, उसमें आपको आ, कुछ लोड्स इंडिकेट किए गए हैं, जैसे कि आपको फिगर में दिखाया गया है। रिएक्शन एट सपोर्ट ए आपको दिखा, आपको बताना है, यानी कि ए सपोर्ट है या बी सपोर्ट है, आपको यहाँ पे आर ए आपको फाइंड करके देना है। तो इसको हम किस तरीके से सोल्व करेंगे, तो देखिए हम यहाँ पे ए के पास मोमेंट लेते हैं, तो क्या होगा, यहाँ पे ए के पास मोमेंट लगे तो यहाँ पे वी बी इस तरीके से लग रहा है, यहाँ पे वर्टिकल, यहाँ पे आर बी भी ले सकते हैं आप। तो आर बी आपको इस तरीके से यहाँ पे ऐसे मोमेंट का रोटेट हो रही है, तो आप यहाँ पे लेंगे R B into six, okay, R B into six and यहाँ पे ट्वेंटी के जी है जो इस तरीके से इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो यहाँ पे सामने की ओर लिखेंगे बीस इंटू तीन प्लस यहाँ पे यूडीएल दिया गया है। यूडीएल को आप किस तरीके से यहाँ पे काउंट करते हैं, तो यहाँ पे आपको करना है टेन इंटू पूरी लेंथ है क्या सिक्स, आपको और इंटू करना होगा, हाफ लेंथ आपको कैलकुलेट करनी होगी यहाँ पे थ्री, ओके, मतलब यहाँ पे ये आपका यहाँ पे हो जाएगा सिक्सटी इंटू थ्री, और यहाँ पे अगर आप आर बी को सोल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा फोर्टी। बट आपको यहाँ पे पूछा क्या गया है, आपको आर ए पूछा गया है, तो आपको टोटल लोड में से माइनस करना पड़ेगा। टोटल लोड कितना है यहाँ पे, टेन इंटू सिक्स यानी कि सिक्सटी प्लस बीस यानी कि अस्सी हो गया, उसमें से आपको ये चालीस माइनस करना है, यानी कि आपका आंसर हो जाएगा फोर्टी। यहाँ पे फोर्टी के जी आपका यहाँ पे आंसर हो जाने वाला है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे velocity of the body freely falling down distance, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे वेलोसिटी आपको यहाँ पे कैलकुलेट करके दिखाना है, यहाँ पे एक मिसिंग है टू जी एच यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको वेलोसिटी पूछी गई है जब कोई ऑब्जेक्ट फ्री फॉल करता है, तो यहाँ पे आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा D, V is equal to under root two G H. Next question is modulus of elasticity is the ratio of, modulus of elasticity मतलब आपको कैपिटल ई के बारे में यहाँ पे पूछा गया है, तो ये क्वेश्चन आगे भी पूछा गया था, वहाँ पे आपको बताना था कि स्ट्रेस और स्ट्रेन के बीच में क्या रिलेशन है। यहाँ पे क्या हो जाएगा स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, इसका आंसर हो जाएगा, तो मतलब यहाँ पे स्ट्रेस एंड स्ट्रेन का ये रेशियो हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है time of a beat in case of simple pendulum is. यहाँ पे अलग अलग तरीके से आपको यहाँ पे फॉर्मूला दिए गए हैं टी क्या, तो टी का फॉर्मूला क्या है ये आपको सही फॉर्मूला आपको मालूम होना चाहिए, two pi under root of L by G. जो भी इस रिलेटेड फॉर्मूला है आप वहाँ पे अपना आंसर मार्क कर सकते हैं। इसको अलग अलग फॉर्मेशन में आपको यहाँ पे दिया जाएगा, कंफ्यूज नहीं होना है, आपको सिर्फ ये चीज़ याद रखनी है, इससे आपका आंसर क्लियर हो जाएगा। Strain energy is define as, strain energy हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, तो स्ट्रेन एनर्जी का आपको पता होना चाहिए कि कैसे डिफाइन होती है यहाँ पे। तो energy store in the body when stress is up to up to the, नहीं ये इसका गलत आंसर हो जाएगा, आंसर सही होगा यहाँ पे सी, क्योंकि हम उस स्ट्रेस की एनर्जी को यहाँ पे स्टोर करने की बात करते हैं अप टू इलास्टिक लिमिट तक, ठीक है। ये वर्ड्स आपको याद रखना है, up to elastic limit. Energy store in a body when stress up to elastic limit. Work done on a rotating body by torque J is, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे D J in J theta, ये आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। मतलब यहाँ पे यूनिट और फॉर्मूला यहाँ पे दोनों इंपॉर्टेंट बातें हैं, आपको यूनिट भी सेपरेटली क्वेश्चन में पूछे जा रहे हैं तो आपको उस पर भी ध्यान देना होगा, ठीक है। The property by which certain material return back to its original position, जब कोई मटेरियल पोजीशन हम कोई चेंज करते हैं और उसकी ओरिजिनल पोजीशन में वापस आ जाए तो उसकी ऐसी प्रॉपर्टी को हम क्या कहते हैं, तो ऐसी प्रॉपर्टी को हम कहते हैं इलास्टिसिटी। हम उसी ऐसी प्रॉपर्टी को उसकी इलास्टिसिटी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है the point of contraflexure is the point where. Point of contraflexure हम किसे कहते हैं, ठीक है। तो पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर हम कहते हैं जहां पे बेंडिंग मोमेंट होती है वो अपनी साइन चेंज करती है, ठीक है। ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे the pressure per unit length of retaining wall is given by. यहाँ पे आंसर इंडिकेट है, थोड़ा आपको यहाँ पे डार्क में दिख रहा होगा। यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे W H square by two, यहाँ पे माइनस अपर साइड में आएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। One minus sine psi upon one plus sine psi, ठीक है। हमारा बी यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, the algebraic sum of the moment of all forces acting to right और लेफ्ट ऑफ द सेक्शन, उसको हम क्या बोलते हैं। यहाँ पे हमें यहाँ पे सम निकालना था मोमेंट का, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आंसर हमारा, बेंडिंग मोमेंट, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। Slenderness ratio of long column, long column का स्लेंडरनेस रेशियो यहाँ पे आपको पूछा गया है, तो वो हो जाएगा अबव 80। अगर स्लेंडरनेस रेशियो हुआ तो आपका यहाँ पे लॉन्ग कॉलम होने वाला है। स्लेंडरनेस रेशियो लैम्बडा का फॉर्मूला यहाँ पे आपको एक याद रखना है, क्योंकि ऐसे ऐसे क्वेश्चन सेपरेटली पूछे जाते हैं। तो एल ई अपॉन are इसका होता, होता है, और यहाँ पे आर का भी एक फॉर्मूला है यहाँ पे, वो भी आपको याद रखना है, आई बाई ए। एक क्वेश्चन भी सेपरेटली बहुत सारे एग्जाम में पूछा जा चुका है, एक एक मार्क के लिए होता है, तो ऐसे क्वेश्चन डायरेक्ट बन सकते हैं। अब इसमें भी क्या क्या चेंजेस हो सकते हो मैं यहाँ पे आपको एक दिख के बताता हूँ। यहाँ पे अगर दोनों साइड स्क्वायर कर दो तो यहाँ पे आर स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे आई बाई ए। तो आपको आई का फॉर्मूला ऐसे भी दिया जाएगा, आर स्क्वायर इंटू ए, तो ए भी ऑप्शन में हो सकता है, मतलब ऐसे पूछे जा सकते हैं क्वेश्चंस। तो ऐसे अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन फॉर्म होते हैं, वो आपको पता होना चाहिए और एग्जाम में आपको यही तो ध्यान रखना है। अगला question, if the end if the end position of the beam is extended, अगर कोई बीम है उसकी एंड पोजीशन हम एक्सटेंड कर दे, ठीक है, तो ऐसे बीम को हम क्या कहेंगे, तो इस ऐसे बीम को हम कहेंगे ओवर हैंगिंग बीम। यहाँ पे ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो ये थे हमारे पहले 50 क्वेश्चंस, ठीक है, वो हमने डिस्कस कर लिया है यहाँ पे, और अगले 50 क्वेश्चन आगे की वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे। तो या, ये पेपर है हमारा IRRIGATION डिपार्टमेंट का, ठीक है, 2015 में हुआ था ये पेपर। और ऐसे ही और भी पेपर हम इस चैनल पे लेके आते रहेंगे, रोज़ हम लेके आते हैं और आगे भी ये कंटिन्यू रखेंगे अप टू द एग्जाम तक। तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और इस सीरीज़ को देखना बिल्कुल भी ना छोड़े और बिल्कुल भी ना भूले, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपको एग्जाम में बहुत हेल्प करने वाले हैं। और thanks for the watching this video. आगे के वीडियो देख-, देखने के लिए सब्सक्राइब करना भी ना भूले और हमारी चैनल पे जाके आप civilengineer की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, वहाँ पे बहुत सारे और क्वेश्चन पेपर डिस्कस हो चुके हैं, वो भी जाके आप वहाँ पे देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।